एक बार एक जगती अपनी बिल्कुल नई कार को बड़े प्यार से पालिस करके चमका रहा था तब ही उसकी चार साल की बेटी आई और एक छोटे पत्तर से कार पर कुछ लिखने लगी कार पर खरो लगती देख पिता को इतना गुस्सा आया कि उसने अपनी नन्नी बेटी का हाथ जोर से मरोड दिया इतनी जोर से कि बच्ची की उंगलिया तूट गई और वे दर्द से चपटाने लगी आनन भानन में बच्ची को अस्पताल ले जाया गया अस्पताल में दर्द से करा रही उसकी बेटी में उचसे बड़ी मासुमियत से पूछा पाप मेरी अंगलिया कब ठीक होंगी अपनी गलती पर अफसोस कर रहा पिता कोई जवाब नहीं दे पाया वे वापस घर आया और कार पर अपनी लाते गुसे बड़सा कर अपना गुस्ता निकालने लगा कुछ देर बाद उसकी नजर उसी खरोच पर पड़ी जिसकी वज़े से उसने अपनी बेटी का हाथ भरोड़ था बेटी ने पत्तर से लिखा था I love you पापा आदमे को आदमे गलाने से रोने लगा और उसे अपने आप पर बहुत गुस्ता आ रहा था नित्रों याद रखें गुस्ते और प्यार की कोई सीमा नहीं होती याद रखें चीजे इस्तमाल के लिए होती है और इंसान प्यार करने के लिए लेकिन होता अक्सर इसका उल्टा है लोग चीजों से प्यार और लोगों को इस्तमाल करते हैं